इसी कड़े में जो नेक शेरिंग है वो रच्छना से रिवस्तव दीदी रखेगी दीदी उच्छ माद्य में शिक्षा शास्किया सीम राइस विद्याल है दमह एमपी में अध्यापक्ते परकारे रथे दीदी ने अपना फॉर्स्ट वर्क्शॉप एप्रिल 2023 में किया था ज तो एक प्रोग्राम चल रहा है उसके तहट नववी और दसवी की कक्षा में इवेच्वी कांटेंड को स्टूड़न के साथ में शेर कर रही है तो दीदी आपका स्वागत है और टी यू नमस्ते सभी को मैं रच्छना श्रवास्तो जैसा कि भाईया ने बताया मैं दमो में सियमराइज स्कूल में हूँ और मेरी उमर है 47 इस परिवार में मेरे हास्बन है बेटा है 21 साल का और मेरी सास है मेरे साथ में मैं एपरिल 2023 में ये वर्क्शॉप विभाग की ओर से करवाई गई थी हम लोगों को तो उसी के तहत स्कूल में मैं UHV की कक्षाएं ले रही हूँ वैसे मैं कॉमर्स की टीचर हूँ और 11-12 में कॉमर्स का अध्यापन कराती हूँ इस शेरिंग में मैं स्टार्ट करूँ तो मैं बताना चाहूंगी कि बजपन से मुझे पढ़ने का शौक था तो मैं बहुत छोटे थे जब हम लोग तो हमें कॉमिक्स दी जाती थी अमर चित प्राप्त हुआ और जिससे वो सुखी हो गए तो मेरे अंदर एक ये प्रेशन उठता था लगाता है कि ऐसा क्या चीज उनके हाथ लगी थी कि वो सुखी हो गए मतलब जितनी भी तरह के उनके दुख से वो व्यथित हो रहे थे वो ठीक हो गया लेकिन फिर इस प्रेशन का होती है नए संबंद और सब कुछ तो वो सब भी कुछ एक दौर चल रहा था जब मैं थोड़ा परिशान और व्यथित रहती थी उस समय लगता था कहीं कोई दिशा मिले तो अलग-अलग दर्शन मैंने सुने और उनको कुछ समझने की भी कोशिश की कुछ को आत्मसाथ किय पर बहुत सही तरीके से वो हो नहीं रहा था फिर 2010-11 में मैं टीवी पर ही बीके सिस्टर शवानी को सुनना प्रारम किया तो बहुत सी चीजे मैं कोशिश करती थी कि वो जो कहरी हैं उसको मैं कर सकूँ पर उस वक्त परिवार का भी विरोध रहता था कि ये कोई उम्र है आ आत्मसात करी या उस में से अपने आप में डाली तो कुछ समस्याएं थी जो मेरी को लगा कि वो एक्चुली समस्याएं नहीं थी मैं बना के रखी थी और कुछ थोड़ा सा दिखा कि कहीं कुछ रस्ता है पर वास्तों एसा कुछ व्यवस्ठिदंग से नहीं कर पा रही थी फिर स्कूल शिक्षा विभाग की ओर से जब अप्रेल 2023 में UHV और राज यानन संस्था के द्वारा ये FDP वरक्शॉप थी भानु भीया के द्वारा हम लोगों को दी गई थी आठ दिन की इससे जब मैंने अटेंड किया तो फिर जैसे एक मैं अगर खुद की फीलिंग बताऊं तो एक चमतकार जैसा होता है कि मुझे लगा कि ये purpose of life या जो मैं एक दिशा ढूंड रही थी एक व्यवस्थित ग्यान जिससे मैं जुड के और अपने में परिमार्जन कर सकूँ वो मुझे मिल गया फिर मैं कोर्स करके आने के बाद तच में थी कि मुझे morning sessions में जुडना है तो 8th batch को मैंने join किया मैं अब अभ्यास के विशे में अगर बताना प्रारम करती हूं जैसे अभ्यास एक में स्वयम के द्वारा स्वयम को देखना तो इस step के साथ मैं अपनी कल्पना थिलता के प्रती सजग हो गई हूं अब मैं अपने विचारों के पीछे के भाव को देख पाने में सक्षम होती हूं step 2 और 3 तक यदि आए तो मैं अपने भाव और अपनी स्थिती का मुल्यांकन भी कर पाती हूं जैसे ही कोई भाव मुझे में आता है मैं देख पाती हूं कि इस भाव के साथ मैं किस condition में हूं मुझे संगीत में रहना है सुखी रहना है और अगर यही सह स्विकृत है तो क्या ऐसा हो रहा है जब यह मैं देख पाती हूं तो अगले step 4 में मैं अपने भाव को तै करने की जिम्मेदारी भी ले पाती हूं मुझे अपने अनुकूल या प्रतिकूल भाव को उत्पन करने की शक्ती जो है वो में पास है इस बात की समझ भी आ रही है और इस शक्ती को इस्तवाल करके अपने भाव की उत्पत्ती की, मैं स्वह स्विक्रती के अधार पे अपने भाव को परिमार्जित भी कर पाती हूँ, मतलब यदि कोई प्रतिकूल भाव मेरे अंदर उत्पन हो रहा है, तो उसको देखते हुए, और फिर उसमें सही समझ डाल कर, और उसे मैं बदल पाती हूँ, और अनुकू की अनुभूती होती रहती है, और स्टेप फाव ने स्पष्ट किया इस बात को, कि उस भाव को जो प्रतिकूल हो रहा है, अगर उसे परिमार्जित करना है, तो उसे सही समझ के अधार पे खड़ा करना पड़ेगा, मतलब अगर भाव का अधार सही समझ है, सही स्विकृती है, तो वो आटोमेटिक अनुकूल होगा, और यदि अनुकूल है, और हर्शन बना हुआ है, तो मैं निरंतर सुख में रहूंगी, तो यह जो वहाँ पे हम लोगों को एक बात बताई जा रही थी, कि क्या आप सुखी होना चाहते हैं, और निरंतर होना चाहते हैं, तो अभ अस्थित्व के भाव में यदि हूँ, और सुखी हूँ, तो इससे मुझे बनाए रखना है, और बनाए रखने की प्रैक्टिस वही है, कि मैं अपनी सहस्विकृति का उप्योग करती रहूं, और सही समझ के अधार पे भाव को तै करती रहूं, तो अभ्यास एक तो मैं कर आ रही हूं, क्योंकि मेरी पुरानी भी प्रैक्टिस है कुछ, और ये बहुत व्यवस्थित तरीके से है अभ्यास, तो मैं ऐसे तो step by step कर लेती हूं, इस पर मैं कभी हाली में एक मैंने कह लिजे कि एक्सपेरिमेंट किया या मैं को एकदम प्रत्यक्ष दिखा, मैं उसे श प्रैक्षों की, अपनी चीजों की, अपने बारे में और लगतार उनकी साथ मुलाकात में आपको वही बोलती रहेंगी और अपना बताती रहेंगी, तो जो पिछली मुलाकाते होती थी, उनसे जब भी मिलना होता था, तो बातचीत के दौरान मुझे बहुत बेचेनी होने लगती थी, और वो ना बोलने का मौका देती है, ना आपकी किसी चीज पर ध्यान देती है, तो कहीं न कहीं उनसे मुलाकात बहुत सुखद नहीं रहती थी, पर मिलना पड़ता था, अब इस बर जब फिर ऐसी इस्थिती बनी, तो मैंने अपने इस अभ्यास को उपयोग कर करते हुए, अपनी कलपना शिल्ता में इक्षा, विचार और आशा को एक एकर करके चेक करना शुरू किया, तो मुझे लगा कि मेरी उनसे ये आशा है कि वो अगर अपनी तारिफ कर रही है, तो मुझे भी सुने, जब इस बात को मैंने देखा, तो फिर मैंने का विचार क् पिर मैंने इसके पीछे अपने भाव को देखने की कोशिश की, तो समझ में आया कि जब भी मैं ऐसा वाला सोच रही हूं उनके प्रती, तो मेरे में अंतर विरोध हा रहा है, अब जब ये तीन चीजें दिख गई, तो मुझे समझ में आया कि सहस्विक्रती तो मुझे संब किसी को दुखी नहीं करना चाहती है, सभी को ये भी सुखी करना चाहती होंगी, पर चुकि इनकी आदत है, सभाव है या इनका ये योगिता वाली में कमी वाली बात है, कि इनको अपने बारे में बोलना अच्छा लगता है, और ये बात जैसी मैंने अपने अंदर इमर्ज करी तो मुझे वो एक बहुत मतलब बहुत अच्छी लगने लगी वो बहुत उनके साथ में एक ऐसा संबंद का रिष्टा दिखने लगा और इसी बात में ये भी आई कि मतलब इनसे क्यों मुझे अप्रिशेशन चाहिए मुझे जरुवत नहीं है मैं मेरे बारे में चानती हूँ तो वो मुलाकात आसान हो गई फिर घर आके भी कोई बेचेनी नहीं थी घर में लोगों ने भी बोला कि अरे तुम बड़े खुश-खुश उनसे मिलके आ गई तो मैंने का हाँ मतलब आसान हो गया इस बार तो ये पूरे इंसिदेंस से मुझे लगा कि अगर अभ्यास एक को हम हर शान अपने अंदर करते रहें बाहर तो किसी को कुछ पता नहीं चलता है पर जो हमारे अंदर की सह जिस्तिती है उसको बनाए रखना थोड़ा क्या बहुत आसान हो जाता है तो अभ्यास एक पे तो मैं काम कर पा रही हूँ अब ये अभ्यास दो इसके तहत मैं स्वयम को चैतने को और शरीर को अलग-अलग देख पाती हूँ शरीर से मिलने वाली सूचना और समवेदना को पढ़ने और महत्य देने का निर्ने भी मैं या चैतने द्वारा ले पाती हूँ इसे मैंने देखा है लेकिन द्रिष्टा, करता, भूगता ये तीन जो इस्थिती है इसको मैं कभी-कभी समझ पाती हूँ पर इसके प्रती अभी मेरी समझ बहुत अधिक नहीं बढ़ पाई है मैं कारी कर रही हूँ प्रैक्टिस कर रही हूँ पर थोड़ा वक्त लग रहा है फिर मैं स्वयम को समवेदना और शरीर से अलग हूँ ये समझने का पूरे ये समझ आती तो है कई बार, पर ये पूरे समय नहीं बनी रहती है तो कई बार शरीर को लेके और मैं भी परिशान हो जाते हूं जैसे कभी कुछ कोई दर्द है या फिर कुछ कभी ऐसा होता है कि मुझे लगता है कि मैं दोनों को अलग नहीं कर पा रही हूं और शरीर का जो समवेदना है या जो भी परिवर्तन है वो मुझे प्रभावित कर र सुनते देखते बोलते हैं, महसूस करते हैं, बापरिस्तिती मतलब ठंड गर्मी और शरीर में घटित कोई समवेदना, तो इनका असर तो होता है, प्रभाव पड़ता है, पर ये प्रभाव कम हुआ है, मतलब इनको पहले जितना जादा मैं रियक्शन में आ जाती थी, अब मै मैं response वाली तरफ shift हो रही हूँ, मैं के द्वारा मैं इन्हें महत्व नहीं देती हूँ, मतलब जैसे कि माली जे कोई pain हो रहा है, तो पहले मैं उस पर ध्यान देती थी, बहुत कुछ उसके साथ कर रही हूँ, पर अब मैं अभी पिछले कुछ दिनों से ही, जैसे ठंड बड कि मैं उसके प्रभाव से ज्यादा परिशान नहीं हुई, और मेरा भाव जो था वो नियंत्रित रहा, तो ये अनियंत्रित चीजों से का अपने उपर प्रभाव पढ़ना कम हो रहा है, ये मैंने देखा, अब इसी में जब आगे बढ़ते हैं, तो ये जो बहा परिस्तिति को अनुकूल या प्रतिकूल फेरा देते हैं, तो यदि वो अनुकूल लगती हैं हमको हमारे संसकार के अधार पे, तो उन्हें तो हम, मतलब तब तो हम सुक की अवस्ता मैसूस करते हैं, पर यदि प्रतिकूल रखती हैं, तो फिर हम बहारी परिस्तितियों को दोश दे दे कि इनके कारण हम परिशान हैं या जो भी चीजें चल रही हैं तो ये जिम्मेदारी हमको खुद उठानी पड़ेगी कि बाहा परिस्थितिया जो हम अपने संसकार के अधार पर अगर हमने उनको कोई समझा है तो उसको संसकार को हमको अपना चेक करना पड़ेगा अब यदि संसकार को देखते हैं तो उसको अगर वो प्रतिकूल प्रभाव ले रहा है तो उससे परिमारजित करने के लिए फिर हमको सही समझ और सहे स्विकृतिकी और जाना पड़ेगा तो लेकिन संसकार हमारे बहुत गहरे डले हुए है जो मानेता अधारित भी होते हैं तो उन मानेताओं को तोड़ना या उनको परिमारजित करना ये थोड़ा सा एक कठिन कारे है और इस अभ्यास को मैं अभी करतो रही हूँ पर अभी इनके परिमारजित में थोड़ा वक् क्योंकि आसपास का वातवरन और जो भी चीजें पुरानी बनी हुई है मुझमें, उनको पहले तो उनको पॉइंट आउट करना और फिर उनको बदलना, तो इस प्रक्रिया को तो प्रारंब किया है, पर इसमें अभी वक्त लगेगा, एक बात इसमें और निकल के आई कि सही स समझ आधारित संसकार जो है, वो मुझे स्वतंतरता और व्यवस्था में बने रहने का अनुभव कराते हैं, तो ये मैंने महसूस किया, पिछले जो मैं आपको उधारन दे रही थी, वो जिनसे मैं मिलने गई थी, तो जैसे ही मैंने अपनी सही समझ का उपयोग शुरू किय तो मैं उनके किसी भी बोलने से प्रभावित हो गई, मतलब मुझको उनका बोलना बेचे नहीं कर रहा था, तो मुझे लगा कि मैं स्वतंतर हूँ उनके बोलने और नहीं बोलने से कोई फरक मुझ पे नहीं पड़ रहा है, तो ये स्वतंता का भाव आया, और दूसरा व्यवस्था में बनी हुई हो, वरना उनसे मिलने के पहले और मिलने के बाद, बहुत समय तक मन में वही विचार, गुसा और चिर्चिर ऐसा चलता रहता था, पर इस बर ये हुआ कि मैं उनसे मिलने के दौरान भी और उसके बाद भी मैं व्यवस्था में बनी रही, तो ये और इसी point में ये बात भी समझ में आया कि मेरा जो सुख है वो प्रभाव से हटकर सुभाव बन रहा है मतलब अब अगर मैं अपनी समझ और स्विकृति को थामे रहती हूं या उसको बनाए रखती हूं तो जो सुख है वो मेरे लिए प्रभाव ना होकर अब मेरा सुभाव बन पा रहा है दीरे-दीरे इसमें हो रहा है लेकिन मतलब एकदम शिफ्ट नहीं होता है पर दीरे-दीरे एक प्रक्रिया चल रही है और मैं इसे देख पा रही हूं स्टेप सेवन जो है वो अभी पूरी तरह अनुभव नहीं हो रहा है क्योंकि स्वयम को शुन्ने के सहस्तित्व में देखने का प्रयास तो कर रही हूं कुछ ध्यान भी लगाती हूं मैं श्याम के समय और मॉर्निंग में भी पर वो एक कांटिनियूस नहीं हो पा रहा है उ उसके मैं प्रयास रहा हूं तो इतना था मेरा अभ्यास एक और अभ्यास दो का पर जो मैं काम कर रही थी अब जो कारिक्रम है वो अब मेरा अधिक्तम कारिक्रम शरीर से हट कर चैतन्य के अर्थ में बनने लगा है बहुत सारी बाते हैं और जो मानिताएं हैं जो हम शरीर के recording करते थे जैसे यही एक की वो भी मेरी तारिफ करें तो अब ये चीज मेरी हट गई है और मैं अपने आपको जानती हूँ मतलब मैं मैं कौन हूँ या मैं self को समझती हूँ तो मुझे अब appreciation की आवशिक्ता नहीं रह गई है इसी में एक बात और आती कि अब ही एक हाल ही में हमको एक विवास हमारों में जाना था तो बड़ी सारी जैसा की चलता है की स्वेटर पहनेंगे तो ड्रेस अच्छी नहीं दिखेगी ये वो ऐसा सब एक दो विचार मन में आए और तुरंत मैंने फिर उनकी चेकिंग करी तो मुझे समझ में आए कि सह स्विकृति और मौसम जो बोल रहा है उसे साब से आपके शरीर को प्रोटेक्शन चाहिए है और हम क्यों स्वेटर नहीं पहनना चाहते हैं या फिर अपनी ड्रेस दिखाना चाहते हैं तो फॉरन इस पश्ट होने लगा कि दूसरों के अप्रीशेशन के लिए तो फिर पूछा कि उसकी क्या जरुवत है तो फिर सबज में आ गया कि नहीं सुखी रहने के लिए अप्रीशेशन का कोई संबंध ही नहीं है मैं छोड़ सकती हूँ और मैं अपने कमफर्ट में जा सकती हूँ तो मैं बड़ी कॉन्फिडेंट होके उस विवास हमारों में स्वाटर वगेरा पहन के गई और मुझे लगा कि ये परिवर्तन है कि मैं अप शरीर से हटके और मैं के बारे में सोचके अपने कारिक्रम बना पा रही हूँ तो ये जो एक दो-तीन चीजे मैंने अपने में देखी ये मुझे काफी इनसे मतलब बल मिला कि मैं सही दिशा में अपने कारिक्रम को बढ़ा रही हूँ जो अपने पर टाइम देने का या इस कारिक्रम के लिए समय देने की बात है तो मैं मॉर्निंग में एक घंटा तो इस सेशन से जुड़ी हूई हूँ नाइन्थ बैच में भी रेजिस्ट्रेशन करवाया है इसके अलावा मैं सुबे थोड़ा सा ध्यान और कुछ बोडी के लिए योगा वग्यरा करती हूँ तो उसमें ही ये चीजें सुनती रहती हूँ कुछ यूट्यूब में जो वीडियोज हैं वो डले हैं उनको मैं सुनती हूँ फिर शाम को एक घंटा मैं स्टडी में लगाती हूँ कोशिश करती हूँ कि उस समय कुछ ऐसा यही सारे जो अभ्यास है और हमारे को टेक्स्ट बुक मिली हुई है 9-10 को पढ़ाने के लिए और उसमें एक अभ्यास पुस्तिका भी है और पाटि पुस्तिक भी है तो उनको भी करती हूँ क्योंकि हर साटरडे को हम लोगों को ये क्लास लेनी होती है तो उनको थोड़ा सा करती हूँ फिर भागीदारी के तौर पे यदि मैं अपना बताऊं तो इस समय वो ही क्लासेज ले रही हूँ मैं और चुकि मेरे में कुछ 4-6 महने में परिवर्तन हुए है और मेरे साथ में जो एक और टीचर थी जिन्हों ने ये वर्क्शॉप अटेंड किया था तो उन्होंने भी प्राक्टिस की है और वो भी चल रही है तो वो भी और हम भी जब हम लोगों का व्यभार स्टाफ में दिखता है तो लोगों को ये पॉइंट आउट करते हैं कि मतलब आप लोगों में काफी चेंज आया है कभी तो वो इसको बोलते हैं कि ये इतनी इंपोर्टेंट नहीं है पर कभी-कभी बोलते हैं कि नहीं ये वर्क्शॉप करके आप लोग जब से आये हो तो आप लोग काफी सुलजे हुए लग रहे हो तो उन लोगों को जब ये बात ये लोग बोलने लगे तो मैंने अभी कुछ दिन पहले अपने स्टाफ से कहा कि यदि हो चाहें तो मैं इस कंटेंट को जितना मैं समझती हूँ उनके साथ शेयर करूँ तो अभी कुछ दिनों से हम लोग स्टाफ के साथ एक हफ़ते में जिस समय भी वक्त मिलता है तो बैट के कुछ मैं चीजें प्रस्ताओं के तोर पे रख पाती हूँ और मैडम भी और फिर उससे हम लोग की एक चर्चा तो बनती है तो लोगों को इसके प्रति मतलब इसकी समझ आ रहे है कि ये जो भी चीज है UHV का जो content है वो एक काफी विवस्थित और बहुत उप्योगी है इसको वो समझ रहे हैं इसमें मैं एक चीज और जोड़ना चाहूंगी कि अभी मैं एक छोटा सा प्रयोग कर रहे हूँ एक कक्षा नौवी का चात्र है हमारे स्कूल में और वो बहुत उदंड प्रवत्ति का बच्चा था तो जो पिछले सालों में भी और सेशन के स्टार्टिंग से टीचर्स उससे बहुत परिशान है और वो अकसर मतलब पनिश्मेंट के तौर पे उसको कुछ ना कुछ मिलता रहता है उदं करने पर और उसके जब पेरिंट्स को बुलाते हैं अगर बताने के लिए तो उसके पेरिंट्स ऐसे हैं कि उसके फादर उसको महीं मारने लगते हैं या मारते हुए ले जाएंगे इस तरह से तो मैं पढ़ाती नहीं उस क्लास में पर मुझे लगता था कि वो बच्चे से कुछ बात करनी चाहिए फिर पिछले तेड़ मैने से मैंने उसको बुलाया, बठाला पहले तो वो डरा की शायद मैं डार्टिंगी कुछ पर फिर दीरे से मैंने उसके सामने कुछ प्रस्ताओ रखे कि तुम मार खाते हो तो तुम्हें कैसा लगता है तो बहुला दुख लगता है फिर कभी-कभी तो इक्षा होती है कि मैं कुछ कर लूँ फिर मैंने का तो इसके लिए जो कारिकरम तुम बना रहे हो वो क्या सही चल रहा है ऐसे उससे कुछ बातें की, मैंने का कुछ कारिकरम चेंज करो कुछ कारे करते हो तो उस वक्त सोचो कि ये करने के बाद अगर मार पड़ेगी तो इसे ना किया जाए तो पिछले 15-20 दिन मैंने बड़ से उसमें काफी चेंज आया है मतलब ये मुझे उस क्लास के जो टीचर्स हैं जो पढ़ा रहे हैं उन्होंने आके बोला कि वो बच्चा अब उस तरीके की हरकते नहीं करता मतलब वो कहीं क्लास में डिस्टरब करता था, सीटी बजा देता था या फिर इस तरीके का कि क्लास से टीचर उसको निकाल दे या पर डांटे वो इस तरीके से अपना बहेवियर था उसका तो उसमें कुछ परिवर्तन आया है और अब वो एकाद दो दिन छोड़के और खुद मेरे पास आता है मुझसे 15-20 मेट आदे घंटे बात करने के लिए प्री पीरियट में और चेंजेस देख रही हूँ मैं उसमें हाला कि ये बहुत अभी इनीशिल स्टेज पे है तो मुझे लगता है कि शायद उसके पेरेंट से भी धीरे से मिलके और कुछ करके उसको एक सही दिशा मतलब मतलब ये कारिक्रम ही दे पाएगा मैं तो क्या तो ये एक काम मैं कर रही हूँ आगे मैं UHV की टीम के साथ चुड़कर काम करना चाहूंगी पिर अभी मुझे खुद में बहुत ये आत्मविश्वास नहीं है कि मैं इस कंटेंड को और इसको अच्छे से समझ पाई हूँ तो कुछ समय और इस पे काम करके फिर मैं किसी ना किसी तरह की भागीदारी इसमें दूँगी और एक अगला मेरी इक्षा ये भी है कि मैं संस्थान में जाके फेस टू फेस वर्क्शॉप करूँ तो उसके लिए मैं देख रही हूँ जैसे ही टाइम और उसकी सुविधा होती है तो मैं किसी ना किसी वर्क्शॉप को जाके जरूर करूँगी तो इतनी ही मेरी शेरिंग थी धन्यवाद तो इंगी का भी बहुत ही हाल का ही जुड़ाव है पर उनको जिस तरह के उन्होंने शेरिंग की है और जो इन्होंने बात बताई कि बच्पन में बुद्ध की बारे में अमर्ची तरकता हैं पढ़कर उनके अंदर प्रेड़ना बनी और खुद से वह प्रयास करती रही फिर अपनी तरफ से कुछ और भी जगों पर प्रयास करें इससे ऐसा दिखता है कि एक जिद्यासा उनके अंदर बच्पन से बनी रही और अब जब यह प्रस्ताव उन्हें मिला है तो मुझे आशा है कि आगे और गंधीरता से अपने उपर कान करेंगी इसलिए कुछ महिलों में इक दीदी ने एक अच्छी गति की है और जिस तरह सुनने कोई पार्दरशीदा से बताया कि कैसे उनके भाव बिगड़ जाते थे चोटी-चोटी चीज़ा मुने उन उनके साथ ही अगर कुछ श्येरिंग कर रही है तो उनका कैसा बहुबन रहा है पार्टी में कोई उपस्तर पहन के जाना तो कैसा बहुबन रहा है इससे दिख रहा है कि अपने उपर ध्यान दे रही है दंभीता से और इसमें एक अच्छी सम्हावना मूंडी सबहाई दे उसमें अभी कई साथियों की जरुवत है उसकाम को इफेक्टिव बनाने के लिए अभी आपका जो प्रोफेशनल इंगेजमेंट है किस प्रकार से रहता है तो तो थोड़ा ज्यादा वक्त वहाँ चला जाता है पर मैं कोशिश कर रही हूं कि थोड़ा सा मैं इस कंटेंट से थोड़ा और मैं कॉण्फिडेंट हो जाओं तो मैं स्कूल में जैसे मैंने स्टाफ के साथ शुरू किया है तो मैं फिर समपर करके कुछ या तो टीचर थे कुछ प्रोग्राम या अभी उनमें एक सुपर यदी जोब बचा वह आपका सर अभी तो मेरा दस बारा साल और जॉब है जी मैं एक्शुली पहले कॉलेज में थी फिर यह अभी जो एक्जाम हुए थे 2018 में उसको क्रेक करके मैं ये स्कूल एजुकेशन में आई हूँ और किस क्लास को पढ़ाती हैं सर मैं 11 11 और 12 में कॉमर्स पढ़ाती हूं वाने जिवेश है बढ़िया दीदी ठीक से और मन लगाएं हाँ जी जरूर और वहां जो भी फेस टू-फेस कारकम होते हैं निवास जबलपूर के बीच में मैं कोशिश करूँगी अब ये बोपाल इन दौर में कोई भी वरक्शॉप होगी तो मैं वह जरूर अटेंड करूँगी मैं संपर्क में भी हूँ और राजयानन संस्था भी शायद फिर से यदि कराता है तो मैं वहां जरूर जाओंगी इसमें और संस्थान भी जाने का मैंने मन बनाया है तो इस वर्ष में तो मैं जरूर एक आगडर वो आवासी है जो वरक्शॉप होती हो से करूँगी तो अभी कानपूर में जी जी वही जी वही जो लोग एक मिलन समार वक्ते हैं उसमें आजाए या पिक कुछ ऐसा एगर इंटेंसी वरक्शॉप होता है तो इसमें जी आपाजाए आपको तो अभी शासीं की तरफ से इसमें जाने के अनुमते भी मिल सकती है तो अभी फ्राइडे की जो मेटिंग होती है वो भी मैं अटेंड करती हूँ क्योंकि वो स्कूल के लिए होती है यूएच्वी की तरफ से ही प्रत होड़ा सा मेरे में और इंप्रूव्मेंट हो जाए तो फिर मैं खुड़ा और सक्रिय भागीदारी अपनी दूँगी और मॉर्निंग सेशन में जुड़े रहे हैं वो मैं जुड़ी रहूंगी मैं कही रही हूँ आपसे की परपस ऑफ लाइफ जो होता है जिसको मैं और मुझे लगता है कि बहुत फोर्सफुल ही हमें भेजा गया था वहां पे वालमी में ये वरक्शॉप के लिए पर पहले दिन के बाद ही मुझे समझ में आ गया था कि मतलब ये ईश्वर की बेजा हुआ मेरे लिए गिफ्ट है और मैं भानुवेया को जब साथ दिन सुन दिया है एक यूएच वी के साथ में जुड़ गया जी धन्यवाद दिया बढ़े आईवी